केंद्र सरकार के द्वारा नागरिक संस्शोदन कानून लाने के विरोध में कॉंग्रेस के अल्पर सेंख्यक्र मेंद प्रकोस्त के वाईश शेर्मेन क़ पुलीस ने पैदान मंतरी मोदी और ग्रे मंतरी अमीर शाह का पुतलब फूखंग ने और धारए एकसोच बालिस पु पर कारवाही करते हुए पुलिस ने यूवक को गिरफतार किया है और मुकदमा दर्च करके जेल भेजा जाएगा दरसल देजवर्ग में नागरिक संचोधन बिल के विरोध में उग्र आंदोलन और प्रदशन किये जा रहे हैं साथ ही दिनली भी इसी आंदोलन में जल रही है प्रदशन करते हुए पुलिस और प्रदशन कारियों के बीच हुई जड़ब के बाद पुलिस की कारवाही पर सवाले निशान लगाते हुए कॉंग्रेस अल्प संक्यक प्रकोष के वाइस चेर्मेन ने अमिश्चा और पधानमंत्री नरेंद्र मोधी का पुतला फूखने का प्रयास किया जिसे रोगते हुए पुलिस ने युवक को ग्रफतार कर लिया और ठाने ले आई इस दोनान बजार भी बंद करा दिया गया तो वहीं रोध दर्च कराते हुए कहा गया कि केंदे सरकार के द्वारा ताना शाही वाला रवाई अपनाया जा रहा है मेरा हाज नर्सी लाने का जो हिंदुस्तान में प्रोग्राम था उससे हमारे देश के अंदर अफ़रा तफरी फैल गई है और खासकर क्यूंकर मैं अलपसंखेर डिपार्टमेंट का एक वाइस चेर्मेन हूँ तो मुझे इस बात की ज्यादा परशानी है कि हमारे देश के अंदर जि पूरा पूरा भारत जल रहा है और भारत जल रहा है तो ऐसे हालात में हम कांग्रेश के लोग कैसे और संख्या विभाग के लोग कैसे इसे बरदाश कर सकते हैं इसको लेकर हमने आज आंदोलन करा था और आंदोलन में हम चाहते थे कि हम गैनेदर गोदी और अभी शाह का तुल आ पहूस्मानजी को दुखे ऊंट्राप हुआ लेकिन यहां की गलशहीद पुलीश यहां आ गई, उन्होंने हमें जी चारों से घिरले लिया और हमें यहां गिरफतार करके थाने परने आये तो हम लोग अगर ये वापस नहीं लिया इनूने दोनों भी लोगों ये वापस नहीं हुआ तो हम लोग अभी दुबारा से इसके अंदोलन की धन्डीती कॉंगरेस के और नेताओं को बुना करेंगे और ये पिंदरशन हम दिल्ली और लखनओं पे भी करेंगे हम पुतला अभीशा और मोधी का फूगना चाहते हैं क्योंकि यही लोग देश के अंदर धर्मबाद जातीबाद और आरा जकता पहला रहा हैं जिससे और हमारे खासकर मुस्लिम भाईयों को इसलाव चात्रों को आतंग बादी बता रहे हैं पुलिसा चीर लिया पुला जले लेड़ी